असलाम अलेकुम कैसे हो आप सब मैं मेरे चैनल शेफ शेहनास में आप सब का वेलकम करती हूँ आज मैं बना रही हूँ बगराइट स्पेशल हैदराबाद की शान हैदराबाद की शाधियों और रमजान में बनने वाली स्पेशल दिश हरीज जो बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही मजेदार है इन्शाल्ला आप सब को जरूर पसंद आएगी इसके लिए प्लीज वीडियो पुरी अन तक जरूर देखिए वीडियो अगर पसंद आई वो तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ ने बैल एकन प्रस करना मत भूलिए तो चलिए बनाते हैं हरीज हरीज बनाने के लिए हमें चाहिए हरीज का रवा 250 ग्राम यह कुछ इस तरह का होता है हम इसे एच्छे से वाश कर लिंगे और पानी दाल के इसे आधी घंटे के लिए भीगने रख दिंगे माश की दाल चाहिए 150 ग्राम मसूर दाल 50 ग्राम तूर दाल 50 ग्राम तूर दाल और मसूर की दाल को हम माश दाल में दाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन तीनों दालों को हम अच्छे से वाश कर लेंगे और इसे भी आधी घंटे के लिए भीगने रख दिंगे आदा घंटा हो गया है हर इसका रवा और दाल को भीगे हुए चलिए हम इस दाल को और रवा को बॉइल कर लेंगे दाल को कुकर में दालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक दालेंगे और दाल को गला लेंगे हर इसके रवे में भी थोड़ा सा नमक दालेंगे और इसे भी पका लेंगे रवे में हम बीच बीच में ऐसा चमचा हिलाते रहेंगे वनना रवे को दाग लग सकता है रवा अच्छे से गल गया है गैस को हम बन कर देंगे दाल को हम कूकर में गला लेंगे दाल भी अच्छी से गल गी है इसे साइड में रख लेंगे गोश चाहिए हमें वनकेजी 250 ग्राम हरीज के रवे में मैं यहां वनकेजी गोश ले रही हूं एक बात याद रखी जितना हम हरीज में गोश ज्यादा दालेंगे हरीज उतनी ही तेस्टी वनेगी नमक, मिर्ची आप अपने टेस्ट के अखाटिंगे देजे 1 टीस्पून हलबी पॉडर, 1 टेबल स्पून अग्रफ कसन पेज, 1 टेबल स्पून गरम मसाला यह सारी चीजें गोश में दाल लेंगे दहीं चाहिए 200 ग्राम यह भी समें दाल लेंगे कोटमीर, पुदीना, हरी मिर्च यह भी दाल लेंगे सारी चीजें अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे आदे घंटे के लिए मेरिनेट कर लेंगे गोश मेरिनेट होके है इसमें हम 30 ml क्रीम दालेंगे क्रीम ऑप्शनल है इसे मिक्स कर लेंगे दो बड़े साइस की प्यास चाहिए हमें बारिक कती हुई और अच्छे से गरम हो गया है इसमें हम प्यास दालेंगे प्यास को हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे इसमें से थोड़ा ऑई भी निकाल लेंगे इसमें थोड़ा ऑई भी निकाल लेंगे इस ओई को हम बाद में यूस करेंगे है थोरचाइ कलेंस दालेंगे इसे दो मिने तब फ्राई करेंगे अज़ोगी हो गया है प्षुडी लाजू अनिक की दालेंगे शेवी नियुकराय करेंगे यसे भी प्राई हो गए इसमें गोश्ठ दालेंगे 2-3 मिन तर राइ करेंगे अब इसमें थोड़ा सा पानिक दालेंगे और गोश को अच्छे से गला लेंगे गोश अच्छे से गल गया है इसमें बॉइल की हुई डाल दालेंगे और हरिसका रवा भी दालेंगे रवा दालेंगे और बॉइल किया हुआ इसका रवा दालेंगे बॉइल किया हुआ सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी पूरा सुका लेंगे पानी अच्छे से सूथ गया है इसे थंडा कर लेंगे और बाद में इसे ग्रैंड कर लेंगे गोश थंडा होने के बाद इसे इस तरह से ग्रैंड कर लेंगे प्यास फ्राई होने के बाद जो तेल निकाले थे वो भी इसमें दाल देंगे दैस ओन करेंगे और इसे पांच-दस मेट के लिए पका लिए हरीज अच्छे से पक्रिए इसमें थोड़ा साबित शाजीरा दालेंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे पांच मेट हो गए हरीज अच्छे से पक्रिए चुले को बंद कर देंगे एक फ्राई पैन में तू टेबल स्पून गी दालेंगे गी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे गी अच्छे से मेल्ट हो गया है इसमें 50 ग्राम काजु दालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे लो फ्रेम पर काजु को फ्राई कर ये वना काजु जल सकते हैं काजु अच्छे से फ्राई हो गया है इसे निकाल लेंगे और इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे इसमें कोतमीर डालेंगे फ्राई की हुए प्यास डालेंगे फ्राई की हुए काजू डालेंगे जिस घी से हमने काजू को फ्राई किया था वो घी डालेंगे माशालला हरीस रड़ी है माशालला बैटी दिन वीडियो अगर पसाद नहीं होता प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को इन्शालला जल्द मिलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ तब तक अपना और अपनी फैमली का खयाल रखिए अल्ला आफिस